हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हमारा प्रैक्टिस सेट ग्यारह चलेगा, तो जल्दी जल्दी से सभी लोग लाइव में आ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। और जिसको नहीं पता है बता देते हैं, ये क्लास आपका हर रोज़ रात आठ बजे होती है, तो सभी को लाइव में आना है। चलिए इसी के साथ आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा क्लोरोफिल में विद्यमान होता है? ऑप्शन आपके सामने चार दिए गए हैं। चलिए आप लोग जल्दी जल्दी से लाइव चैट में आंसर करते जाएंगे। तो एक के लिए राइट आंसर देंगे जल्दी से, और आपका टाइम शुरू करते हैं। अब आपको मिनिमम फाइव सेकेंड के अंदर अपना आंसर दे देना है। तो क्या हो जाएगा आंसर? आपका टाइम खत्म होता है तो एक का राइट आंसर अगर आपने ए को दिया है तो जो भी बच्चे ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा लौ, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिबल किसकी माप की इकाई है? चलिए दूसरे के लिए आंसर करेंगे। आपका टाइम शुरू करते हैं। अब फटाफट से आप लोग लाइव चैट में आंसर करते जाएंगे। और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे, ताकि आने वाले समय में bihar Fireman से रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट क्लास आपसे मिस ना हो। तो दूसरे का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दूसरे के लिए राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। डेसिबल किसकी माप की इकाई है? तो ध्वनि की, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? चलिए आंसर करेंगे। आपका टाइम शुरू करते हैं अब। और किसी भी प्रश्न में डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछिए। तो आपका टाइम खत्म होता है। तीसरे का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल, तीसरे का जो भी बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? श्री गुप्ता, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किसी तत्व के एक ग्राम तुल्यांक को मुक्त करने के लिए आवश्यक विद्युत की मात्रा को क्या कहते हैं? सही से ऑप्शंस को पढ़िए और आंसर करेंगे। अगर ये सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी लोग दिल से सेशन को लाइक करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है और चौथे का राइट आंसर आपका क्या जाएगा? ऑप्शन डी के साथ चल जाएगा, फैराड। ठीक है, यहाँ पे फैराडे लिखा गया है, फैराड होगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं। इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? फैराड हो जाएगा। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सिनेबार किसका अयस्क है? सोना का, चांदी का, लोहा का या डी पारा का? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे और सेशन के लास्ट में अपना अपना स्कोर अवश्य देंगे। तो पांचवें का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल, पांच का राइट आंसर जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है पारा का। याद रखिएगा सिनेबार किसका अयस्क है? तो डी हो जाएगा पारा का अयस्क है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन का असली नाम क्या था? आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है तो छह का राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी हो जाएगा, रामतनु पांडे। याद रखिएगा तानसेन का असली नाम क्या था? रामतनु पांडे, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली भारत की राजधानी किस वर्ष बना? चलिए आंसर करेंगे। सोच समझकर आंसर करना है, आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करना है और सेशन के लास्ट में अपना अपना स्कोर जरूर देना है। तो सात का राइट आंसर क्या आ जाएगा?
तो सात के लिए जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा 1912 ईस्वी, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आठ के लिए आंसर करेंगे आप लोग। ये आपका प्रैक्टिस सेट ग्यारह है, इससे पहले टोटल आपका दस प्रैक्टिस सेट हो चुका है। अगर आपने सभी प्रैक्टिस सेट को नहीं देखा है तो लिंक सभी के नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सभी प्रैक्टिस सेट को कवर कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। तो आठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल आठ का डी हो जाएगा, कनाडा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल में घुलते समय सी ओ टू गैस उत्पन्न करती है, ऑप्शन पढ़िए और चलिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है तो नौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो नौ के लिए जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, दुर्लभ अम्ल को उत्पन्न करता है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? चलिए आंसर करेंगे, सोच समझकर आंसर करना है। चलिए आपका टाइम खत्म होता है तो 10 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो जो भी बच्चे 10 का ए दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने के लिए मोटर का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आप लोग बताएंगे अगर हम इसको उल्टा दें, बोले क्या यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करेंगे तो उसके लिए कौन सी युक्ति को अपनाएंगे? चारों ऑप्शन में से क्या होगा, इसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन को टोकोफेरॉल से जाना जाता है? चलिए आंसर करेंगे, किस विटामिन का नाम टोकोफेरॉल है? चलिए ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है और इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो ग्यारह के लिए जो भी बच्चे क्या दे रहे हैं सी को बिल्कुल सही जवाब है, विटामिन ई। याद रखिएगा टोकोफेरॉल किस विटामिन के नाम है? तो विटामिन ई का नाम है टोकोफेरॉल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोज किसने की? चलिए आंसर करेंगे। तो बारह के लिए आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल बारह का राइट आंसर जो भी बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, हेनरी कैवेंडिश, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए तेरह के लिए आंसर करेंगे और आपको पचास में से कम से कम चालीस स्कोर हर हाल में करना है। जी बिल्कुल तेरह का आंसर क्या आ जाएगा? तो जो भी बच्चे तेरह का डी दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। याद रखिएगा राज्यों का संघ, संविधान के अनुच्छेद एक में क्या कहा गया है? तो भारत को कहा गया है राज्यों का संघ होगा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए इसके लिए आंसर करेंगे। सभी के सभी प्रश्न सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको हर रोज सेशन को अटेंड करना है। याद रहे हर रोज रात आठ बजे क्लास होती है। तो चौदह का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, भाग बीस, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की? चलिए आंसर करेंगे पंद्रह के लिए।
अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग दिल से सेशन को लाइक करेंगे। तो 15 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 15 का राइट आंसर आपका डी के साथ चलेगा, हरगोविंद खुराना, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर आपने बिहार उत्पाद सिपाही के लिए फॉर्म फिल किया है तो उसके लिए भी इस चैनल पर जल्द ही प्रैक्टिस सेट की क्लास स्टार्ट होने वाली है। तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेंगे और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे ताकि जैसे ही क्लास स्टार्ट होगा उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक सबसे पहले जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है, किसमें मिलता है? चलिए आंसर करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। चलिए आपका टाइम खत्म होता है तो 16 का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल 16 के लिए जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है अथर्ववेद, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, एक भारी नाभिक को दो हल्के नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? आंसर करेंगे इसके लिए। चलिए आपका टाइम शुरू करते हैं। अब फिर से बोल रहे हैं आपको मिनिमम 5 सेकंड के अंदर आंसर करना है ताकि आपका हैबिट बन सके। जी बिल्कुल 17 का राइट आंसर क्या देगा? तो 17 के लिए अगर आपने ऑप्शन नंबर किसको दिया है बी को, तो बिल्कुल सही जवाब है नाभिकीय विखंडन कहलाता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीथेन जिसके वायुमंडल में उपस्थित है वह कौन सा ग्रह है? चलिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है तो 18 के लिए राइट आंसर अगर आपने सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब है बृहस्पति। याद रखिएगा बृहस्पति के वायुमंडल में मीथेन उपस्थित है, याद रखिएगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक विटामिन कौन सा है? आंसर करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये। चलिए टाइम्स अप। तो 19 का राइट आंसर क्या जाएगा? तो 19 के लिए जो भी बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है विटामिन के, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलेमाइन एक खनिज है जिसमें होता है, चलिए आंसर देंगे Z N O, Z N S, Z N S I O three या Z N C O three. चलिए आपका टाइम खत्म होता है और 20 के लिए राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 20 का राइट आंसर आपका डी के साथ चलेगा, Z N C O three होता है कैलोमाइन में, ठीक है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर से बोल रहे हैं अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछिए। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका द्रव्यमान सबसे अधिक है? ये यहाँ पे मिसप्रिंटिंग हो गया है। क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किसका द्रव्यमान सबसे अधिक है? चलिए इसका आंसर देना है। और फिर से बोल रहे हैं आपको हर रोज क्लास को अटेंड करना है। तो 21 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 21 का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी के साथ चल जाएगा, अल्फा कण। याद रखिएगा अल्फा कण का द्रव्यमान सबसे अधिक है इन चार ऑप्शन में से, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, हरित क्रांति का जनक कौन है? आंसर करेंगे, सोच समझ कर आंसर करना है।
चलिए आपका टाइम खत्म होता है। तो 22 का राइट आंसर क्या जाएगा? तो जी 22 का राइट आंसर जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल गलत जवाब है। क्या हो जाएगा? राइट आंसर बी हो जाएगा, नॉर्मन बोरलॉग, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर आपसे पूछता कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है तब सी होता, लेकिन यहाँ पे सिर्फ हरित क्रांति के जनक पूछा जा रहा है, तो ध्यान में रखना है। अगर भारत में पूछेगा तो एम एस स्वामीनाथन हो जाएगा, लेकिन हरित क्रांति के जनक सबसे पूछे सिर्फ तो नॉर्मन, क्या हो जाएगा? नॉर्मन बोरलॉग, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कंफ्यूज नहीं होना है, एग्जामिनर घुमा के भी क्वेश्चन दे सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न में किसकी आवश्यक खास होती है? चलिए आंसर करेंगे। तो आंसर क्या देगा? तो तेईस के लिए राइट आंसर जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर क्या दे रहे हैं सी को, बिल्कुल सही जवाब है, एंजाइम की आवश्यक होती है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन की परमाणु संख्याओं का अनुपात कितना है? चलिए सोच समझकर आंसर करना है। अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक करेंगे। तो 24 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 24 के लिए राइट आंसर अगर आपने बी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब है, दो अनुपात एक के अनुपात में रहता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? आंसर करेंगे और सेशन के लास्ट में अपना अपना स्कोर जरूर देंगे। चलिए तो 25 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 25 के लिए जो भी बच्चे ऑप्शन सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? तो लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ऑप्शन सी सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? आंसर करेंगे। चलिए तो 26 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 26 का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, मोटर। याद रखिएगा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति को मोटर कहते हैं। यह प्रश्न रिपीट हो चुका है, यह पहले भी हो चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरसात की बूंदें गोलाकार होने का कारण क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चलिए सोच समझकर आंसर देना है। चलिए फटाफट से लाइव चैट में आंसर करते जाएंगे। जी बिल्कुल 27 का राइट आंसर क्या जाएगा? तो 27 के लिए जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, पृष्ठ तनाव। याद रखिएगा बरसात की बूंदें गोलाकार होने के कारण क्या है? पृष्ठ तनाव है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, धोवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? आंसर करना है। चलिए तो 28 का राइट आंसर क्या देगा? तो 28 के लिए राइट आंसर अगर आपने सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब है सोडियम कार्बोनेट, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और इसका सूत्र क्या होता है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और देखते हैं कितने बच्चे इसका सही सही जवाब करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किसके सहयोग से किया गया था? आंसर करेंगे यूके, जापान, रूस या डी जर्मनी। चलिए तो उनतीस के लिए राइट आंसर क्या देगा? जी बिल्कुल उनतीस के लिए जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं लाइव चैट में बिल्कुल सही जवाब है रूस, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? चलिए आंसर देंगे।
चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो 30 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 30 के लिए राइट आंसर अगर आपने सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मदन मोहन मालवीय, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, चलिए आंसर करेंगे। टाइम्स अप। तो 31 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल सी हो जाएगा, सारनाथ में दिया था, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, किस समिति ने कृषि जोत पर कर लगाने की संस्तुति की थी? आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो 32 के लिए आंसर क्या देगा? जी बिल्कुल 32 का जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, राज्य समिति ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो 33 का राइट आंसर क्या देगा? तो 33 के लिए जो भी बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना का बात कही गई है? आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो 34 के लिए आंसर क्या देगा? तो 34 के लिए राइट आंसर जो भी बच्चे लाइव चैट में बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, भाग 4 ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भस्म वह पदार्थ है जो क्या करता है? प्रोटॉन देता है, प्रोटॉन ग्रहण करता है, इलेक्ट्रॉन देता है या इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करता है। आंसर करेंगे, सोच समझकर आंसर करना है 35 के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो 35 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल बी हो जाएगा, प्रोटॉन ग्रहण करता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 36 नंबर प्रश्न है, टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? आंसर करेंगे। टाइम्स अप। तो 36 के लिए आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 36 का राइट आंसर जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, गैलीलियो, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल हुआ वायसराय कौन था? आंसर करेंगे, सोच समझकर आंसर देना है। टाइम्स अप। तो 37 के लिए आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल 37 का जो भी बच्चे लाइव चैट में ऑप्शन बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिंचाई का सबसे महत्वपूर्ण साधन क्या है? चलिए आंसर करेंगे 38 के लिए। जी बिल्कुल 38 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? 38 का राइट आंसर जो भी बच्चे ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, नहरें, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। फिर से बोल रहे हैं, सेशन को बीच से छोड़ के नहीं जाना है, सेशन को पूरा देखें तभी फायदा होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है किसके द्वारा होता है? आंसर करना है। चलिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम देते हैं।
चलिए आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, उनचालीस का राइट आंसर क्या जाएगा? तो उनचालीस का जो भी बच्चे लाइव चैट में क्या दे रहे हैं, बी को बिल्कुल सही जवाब है, लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा होता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है, प्रकृति में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? चलिए आंसर करेंगे चालीस के लिए। चलिए तो चालीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो जो भी बच्चे चालीस का लाइव चैट में डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सेलुलोज, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस एकमात्र संघराज्य क्षेत्र का अपना न्यायालय है? चलिए आंसर करेंगे इकतालीस के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो इकतालीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल, इकतालीस का जो भी बच्चे ऑप्शन डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देता है? राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को या डी लोकसभा उपाध्यक्ष को? चलिए बयालीस के लिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है और बयालीस का राइट आंसर डी हो जाएगा, लोकसभा उपाध्यक्ष को, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? चलिए आंसर करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपका टाइम शुरू करते हैं। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो तैंतालीस का राइट आंसर आपका बी के साथ चला जाएगा, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? आंसर करेंगे। चलिए फटाफट से चौवालीस के लिए आंसर करेंगे। आपका टाइम खत्म होता है और इसका राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में विपक्ष का प्रथम नेता कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये। चलिए पैंतालीस के लिए आंसर करेंगे आप लोग, आपका टाइम शुरू करते हैं अब। फटाफट से लाइव चैट में आंसर करते जाएंगे और हर रोज आपको रात आठ बजे क्लास में आना है। तो पैंतालीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल, पैंतालीस का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, कमलापति त्रिपाठी, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है और छियालीस का राइट आंसर जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, गुरु अर्जुन देव ने, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह के आदेश पर बंदा बहादुर की हत्या की गई? आंसर करेंगे। अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग सेशन को लाइक करेंगे और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। तो सैंतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी के साथ चला जाएगा, फर्रुखसियर के कहने पर, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर द्वारा पानीपत की सफलता का मुख्य कारण क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चलिए आंसर देंगे इसका।
चलिए आपका टाइम खत्म होता है। तो 48 का राइट आंसर जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, तोपखाना ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न वर्षों में से कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था? आंसर करेंगे उनचास के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म होता है और इसका राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज के सेशन का ये आखिरी प्रश्न है, नोबेल शांति पुरस्कार समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? चलिए इसके लिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है और इसका राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, ओस्लो में आयोजित होता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आज के सेशन में टोटल 50 प्रश्नों को रखा गया था। तो आज की इस क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। चलिए फिर मिलते हैं कल रात 8 बजे।